नमस्कार साथियों, आज से जो हम टॉपिक शुरू करेंगे वो है आपके बहुत प्रसिद्ध सा टॉपिक और आप सभी की मांग भी रही है, यानी कि आज से हम शुरू करने वाले हैं राजस्थान से संबंधित प्रमुख खिलाड़ी और खेल। यानी राजस्थान के ऐसे कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो हाल ही के अंदर चर्चा में रहे और राजस्थान ने कौन से किस खेल में कितने पदक जीते और कौन सा अंक प्राप्त किया या कौन सी रैंकिंग प्राप्त की, उन सभी के बारे में। तो आज तो हमारा जो चर्चित खिलाड़ी और खेल है उसका भाग पहला है, दो तीन भाग के अंदर ये पूरा चैप्टर हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जिस खिलाड़ी के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं वो है निशा कंवर। निशा कंवर जिनका संबंध है सीकर जिले से और कौन से खेल से संबंधित है ये, तो याद रखिएगा निशानेबाज से। अच्छा, वर्तमान के अंदर चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही के अंदर राजस्थान सरकार द्वारा निशा कंवर को सहायक वन रक्षक के पद पर नियुक्त किया गया। क्यों? क्योंकि निशा कंवर जो है वो वर्ल्ड शूटिंग पैरा स्पोर्ट्स 2019 के अंदर गोल्ड मेडल प्राप्त किया था, इसीलिए निशा कंवर को राज्य सरकार द्वारा सहायक वन रक्षक के पद पर नियुक्त किया गया, इसीलिए ये चर्चा में है। तो आपको उठाकर पूछा जा सकता है निशा कंवर का संबंध किस जिले से है? सीकर से। कौन से खेल से है? निशानेबाज से। चर्चा में क्यों है? क्योंकि राजस्थान सरकार द्वारा सहायक वन रक्षक के पद पर इन्हें नियुक्त किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि इनके द्वारा वर्ल्ड शूटिंग पैरा जो स्पोर्ट 2019 में उसमें गोल्ड मेडल प्राप्त किया था। तो आपको डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल ही में राजस्थान सरकार द्वारा निशा कंवर को सहायक वन रक्षक के पद पर नियुक्त किया गया, निम्न में से इनका संबंध कौन से खेल से है? निशानेबाज। क्लियर? इसी सीक्वेंस में हम पढ़ेंगे ताकि जो हमारे काम की चीजें हैं वो आप आराम से याद कर पाए। ठीक, दूसरे खिलाड़ी हैं हमारे शालिनी पाठक, चर्चा में है, क्यों है वो सारी चर्चा हम करेंगे। सबसे पहली बात तो शालिनी जो पाठक हैं इनका संबंध किस खेल से है? तो याद रखिएगा कबड्डी से है। कि ये जो शालिनी पाठक है ये अजमेर के अंदर जो हाड़ी रानी बटालियन है उसके अंदर डिप्टी कमांडेंट पद पर ये पदासीन है। ठीक है, और चर्चा में तो एशियन गेम्स में इन्होंने रजत पदक प्राप्त किया था और ये क्वेश्चन हाल ही के एग्जाम के अंदर भी आ रखा है। हम उन खिलाड़ियों को भी शामिल करेंगे जिनसे रिलेटेड अभी विगत एग्जामों के अंदर क्वेश्चन आए हैं 2022 में। ठीक है, तो शालिनी पाठक का संबंध कबड्डी से है, निशा कंवर का संबंध निशानेबाज से है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, नेक्स्ट अगले खिलाड़ी हैं आपके लूण सिंह भाटी। लूण सिंह भाटी जिनका संबंध जिस जिले से है वो जिला तो है बाड़मेर, खेल जो है वो है हॉकी। अच्छा, ये चर्चा में क्यों आए? क्योंकि हाल ही के अंदर अंडर सत्रह के अंदर राष्ट्रीय स्तर पर चयन हुआ है किसका? याद रखिएगा लूण सिंह भाटी का। तो आपको उठाकर पूछ लेगा, हाल ही के अंदर अंडर सत्रह के अंदर राष्ट्रीय स्तर पर जो चयन होने वाले लूण सिंह भाटी है उनका संबंध कौन से खेल से है? हॉकी से, याद रखिएगा। ठीक है, अगले हैं आपके प्रिया सिंह मेघवाल। ये बीकानेर के हैं, ये ये बीकानेर से प्रसिद्ध खिलाड़ी है प्रिया सिंह मेघवाल, बीकानेर की प्रसिद्ध। और किस खेल से संबंधित है? तो ये बॉडी बिल्डिंग है, याद रखिए। इसीलिए अभी चर्चा में क्यों आए? क्योंकि हाल ही के अंदर थाईलैंड में जो उनतीस वर्षीय अंतर्राष्ट्रीय महिला बॉडी बिल्डिंग्स हुआ है उसके अंदर गोल्ड मेडल प्राप्त किया, और ये गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाली राजस्थान की प्रथम, याद रखिएगा, बॉडी बिल्डिंग है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कौन? प्रिया सिंह मेघवाल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। अगली बात है ओम प्रकाश मिठारवाल। ओम प्रकाश जो मिठारवाल है, इनका संबंध जिस स्थान से रहा है वो है आपके श्री माधोपुर सीकर। खेल है निशानेबाज। अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि 2022 का अर्जुन पुरस्कार इन्हें ही दिया गया। तो आपको पूछ लेगा, हाल ही के अंदर 2022 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित ओम प्रकाश मिठारवाल का संबंध कौन से खेल से है? निशानेबाज। देखिएगा, निशा कंवर का संबंध है निशानेबाज, सीकर के हैं ये। शालिनी पाठक संबंध है कबड्डी से। लूण सिंह भाटी बाड़मेर हॉकी से। प्रिया सिंह मेघवाल का संबंध बीकानेर, और खेल आपके सामने है body building. Next, Om Prakash Mitharwal, हाल ही के अंदर 2022 का अर्जुन अवार्ड इन्हें दिया गया, और इनका संबंध जिस खेल से है वो है निशानेबाजी। ये कहाँ के हैं? श्री माधोपुर सीकर। ये तो हो गए खिलाड़ी, एक है आज का प्रमुख खेल। ठीक है, इसी प्रकार से हम रोज पांच छह खिलाड़ी लेंगे और एक इंपॉर्टेंट खेल। आज का हमारा खेल है छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल, जो कहां पर आयोजित किया गया था? याद रखिएगा, गुजरात के छह शहरों में। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल जिसका आयोजन गुजरात के छह शहरों में, जिसका उद्घाटन, सिंपल सी बात है, गुजरात में हो रहा है तो उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री जी करेंगे, नरेंद्र मोदी जी। तो अच्छा, इनके द्वारा आयोजन, ये आयोजन कब किया गया छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का? तो याद रखिए 29 सितंबर से लेकर 12 अक्टूबर 2022 तक ये खेल चला था। इस खेल का शुभंकर क्या था? वो था सावेज, एशियाई शेर है ये। ठीक है, और इस खेल की थीम क्या थी? एकता के लिए खेल। हमारे राजस्थान के संदर्भ में क्या बातें हैं वो हमें याद रखना है। सबसे पहली बात तो कि छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल जो गुजरात के अंदर आयोजित हुआ था, गुजरात के छह शहरों में 29 सितंबर से लेकर 12 अक्टूबर, इसमें राजस्थान से ध्वजवाहक कौन थे? तो याद रखिएगा रजत चौहान, जिनका संबंध निशानेबाजी से है। अच्छा, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल के अंदर राजस्थान के कुल कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया था? याद रखिएगा दो सौ चौपन खिलाड़ियों ने भाग लिया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, इसके अलावा राजस्थान का कौन सा स्थान रहा छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में? तो याद रखिएगा राजस्थान को रैंकिंग प्राप्त हुई बीसवीं, राजस्थान का बीसवां स्थान रहा। अच्छा, कुल कितने पदक जीते थे राजस्थान ने? याद रखिएगा तीस। लेकिन आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है कि स्वर्ण पदक कितने जीते, तो याद रखिएगा राजस्थान ने तीन स्वर्ण पदक जीते। ये किस किस ने जीते थे ये इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा कविता सिहाग जो बीकानेर से हैं, साइकिलिस्ट के अंदर जीता था इन्होंने स्वर्ण, ठीक है। विवान कपूर जो जयपुर के हैं, इन्होंने निशानेबाजी के अंदर स्वर्ण जीता। और एक है आपके मुकेश चौधरी, जिन्होंने वुशु प्रतियोगिता के अंदर स्वर्ण पदक प्राप्त किया। तो ये था आपके छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल, जिसका आयोजन गुजरात के छह शहरों के अंदर उनतीस सितंबर से लेकर बारह अक्टूबर तक आयोजित किया, जिसके अंदर राजस्थान से ध्वजवाहक हुआ करते थे रजत चौहान, जो निशानेबाजी से संबंधित हैं। राजस्थान के कुल दो सौ चौपन खिलाड़ियों ने भाग लिया था। राजस्थान की जो रैंकिंग आई, राजस्थान का जो स्थान आया था वो था बीसवां। राजस्थान ने इसके अंदर टोटल तीस पदक जीते थे, जिनमें से तीन स्वर्ण पदक जीतने वाले कौन-कौन थे? कविता सिहाग, विवान कपूर और मुकेश चौधरी। ये याद रखना, ठीक है। बाकी वाले सारे इतने पद याद नहीं रखने कि तीन स्वर्ण थे, तीन आपके रजत थे, बाकी जो बचे हैं वो सारे कांस्य थे, ये याद रखना है, ठीक है। तो आज का हमारा एक खेल भी हो गया, कौन सा? छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, गुजरात। तो पांच खिलाड़ी हुए, निशा कंवर याद रखना है, very very important, Shalini Pathak, ठीक है, लूण सिंह भाटी, प्रिया सिंह मेघवाल और very very important Om Prakash Mitharwal के साथ में ये छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल। क्लियर, ठीक है। तो हम बाकी वाले जो खिलाड़ी हैं वो भी इसी प्रकार से पढ़ेंगे कि कोई खिलाड़ी है उसका संबंध किस खेल से है और वो चर्चा में क्यों है, ठीक है। और बाकी कोशिश ये भी करेंगे कि दो हज़ार बाईस के अंदर जितने एग्जाम में खिलाड़ियों से संबंधित क्वेश्चन आए हैं उन खिलाड़ियों को भी हम शामिल करेंगे, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले सेशन में पार्ट टू के अंदर, ठीक है। अब दो चार दिन सेशन थोड़ा चर्चित खेल और खिलाड़ियों से ही रहेगा। चलिए फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।